Hello students, welcome to my YouTube channel online learning. जैसे कि मैंने आप लोगों को कल बताया था, आज ggu की सेकंड लिस्ट आएगी, तो आप ये देख सकते हैं आज ggu की सेकंड लिस्ट आ चुकी है डिफरेंट कोर्सेज़ की। तो चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं किस किस कोर्स की लिस्ट आ चुकी है। ये आज की डेट है तेरह तारीख और सबसे पहले यहाँ पे सेकंड प्रोविजनल एडमिशन लिस्ट आई है बीएससी ऑनर्स कंप्यूटर साइंस की। बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स, कुछ स्टूडेंट्स ने मुझसे पूछा था मैम बीएससी मैथमेटिक्स में कोर्स सीट खाली रहेगी या नहीं रहेगी, तो सीट है खाली, आप देख सकते हैं सेकंड लिस्ट में नाम आया है कुछ स्टूडेंट्स का। फिर आया BSc honours botany, BSc honours biotechnology, BA political science, BSc honours chemistry, BA honours English, BSc forestry, BSc rural technology, BA honours history, BSc honours forensic science, anthropology and tribal department development. इन कोर्सेज की ही अभी आई है लिस्ट, बाकी अदर कोर्सेज की नहीं आई है। कल मुझसे कमेंट्स में कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे थे मैम पीजी की कब आएगी, बीएड की कब आएगी। आएगी तो मैं ज़रूर अपडेट करूँगी, बट अभी यहाँ पे नहीं आई है। और यहाँ पे बता पाना किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं है कि हम आपको कोई कंफर्मेशन एक फ़िक्स डेट बता पाएँ। ये तो ggu के जो डिपार्टमेंट में फैकल्टीज़ हैं या एचओडी सर है वो भी शायद आपको नहीं बता सकते कि लिस्ट कब आएगी। तो आप वेट करिए, लिस्ट आएगी, सबकी लिस्ट आएगी। जब यहाँ पे यूजी कोर्स का आ रहा है तो आप लोगों का भी लिस्ट आएगा। ऐसे ही फर्स्ट टाइम जब ggu का काउंसलिंग या एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हुआ था तब भी पीजी वालों का बहुत देर से स्टार्ट हुआ था, यूजी का पहले आया था। सो स्टूडेंट्स, मैंने आप लोगों को कल वीडियो में बता दिया था आप लोगों का लास्ट डेट कब है। अभी ये सेकेंड लिस्ट आई है, तो अगर कुछ स्टूडेंट्स ने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो देख लीजिए, और अगर नहीं देखा है तो चलिए यहाँ पे हम एक बार और ये फ़ी डिपॉजिट का डेट देख लेते हैं। ये डाउनलोड हो रहा है जो कल नोटिफिकेशन आया था, इस नोटिफिकेशन को हम फिर से एक बार देख लेते हैं। अभी जो सेकंड लिस्ट आई है आज आया है, पंद्रह तारीख तक आप लोगों को एडमिशन लेना है, यानी कि फ़ी डिपॉजिट करना है पंद्रह तारीख तक। अब उसके बाद सीट खाली रहती है तो थर्ड सीट आएगी सोलह तारीख को और फिर एडमिशन बीस तारीख तक लेना है। तो डेट याद रखिए पंद्रह तारीख अब आ चुका है। जिन स्टूडेंट्स का सपना था, जिनका सेकंड लिस्ट में आ चुका है नाम, वो इमीडिएटली एडमिशन ले लें।
बिकॉज अब इसके बाद चांसेस कम होगी according to me third list आने की, क्योंकि GGU सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, ये आप सब जानते हैं, और फीस भी यहाँ की मिनिमम है। अब सवाल ये उठता है कि मैम बीटेक का कब आएगा? आएगा बीटेक का भी। मैंने जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले ही आप लोगों को बताया, जब सब कोर्सेज का आ रहा है तो बीटेक का भी आएगा, बीएड का भी आएगा, पीजी का भी आएगा। आप थोड़ा पेशेंस रखिए, कोई भी आपको एक कंफर्म डेट नहीं बता सकते। बस आप रेगुलर GGU की वेबसाइट चेक करते रहिए, आता है तो आपको पता चल जाएगा, और नहीं आता तो थोड़ा वेट करिए क्योंकि आएगा ही। अब आप लोग ये सब जानते हैं कि यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन है, इस फोर्थ पॉइंट को पढ़िएगा। क्लासेस जो हैं यूजी के, यूजी प्रोग्राम का पढ़िएगा। यहाँ पे 30 अक्टूबर तक आप लोगों का पूरा एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट करने को कहा गया है सारे डिपार्टमेंट के। तो जिनकी लिस्ट नहीं आई है वो आएगी, बीटेक वालों की भी आएगी, बीएड की भी आएगी। सबसे पहले इसके बाद बीटेक की आनी चाहिए, बट डेट अभी फिक्स नहीं है। डेट बता पाना इतना कंफर्म नहीं है कि आपको कोई डेट बता पाए। आप रेगुलर GGU की वेबसाइट पे विजिट करते रहिए, चेक करते रहिए। जैसे कि यहाँ पे GGU ने कल ही बताया था आज लिस्ट आएगी, तो आप देख सकते हैं लिस्ट आ चुकी है। तो सेकेंड लिस्ट में जिनका नाम है उन्हें मैं कांग्रेट्स बोलना चाहूँगी, क्योंकि उनका अब सपना GGU में पढ़ने का पूरा हो जाएगा जिनका नाम है। तो आप जल्दी से एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि लिस्ट में जितने नाम आए हैं आप उन्हें चेक करिए, उससे आप समझ पाएंगे सीट कितनी खाली है। डेट याद रखिए 15 तारीख, यानी कि सिर्फ 2 दिन है आपके पास एडमिशन लेने के लिए GGU में। तो आई होप इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताया आप लोग के लिए helpful होगा। तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.